हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग जो है LL1 पार्शिंग टेबल बनाएंगे और फिर हम एक स्ट्रिंग का एग्जामपल लेंगे और देखेंगे कि हम उस LL1 पार्शिंग टेबल से वह स्ट्रिंग कैसे डिराइब कर सकते हैं तो हां मैंने बहुत ही असान सी प्रोड़क्शन लेए जैसे मैं आपको आसानी से समझा सकूँ जान कि किस तरीके से काम हो रहा है तो सबसे पहले हम इसका फर्स्ट और फॉलो निकाल लेंगे पहले मैं इसको तरीक से लिग ले आँ तो इसका फर्स्ट जो हो गया वो गया यह और इसका फर्स्स जो गया वो गया एपसेलन। फॉलो जो गभए एस का फॉलो गया है एस का फॉलो है ये और एस फर्स प्रडुक्शन है तेह डॉलर अब हम इसकी टेवल मुना आ ज़ते ही, यहां से फिक प्रडुक्शन है एस नॉन टर्मिलल है, open parenthesis, close parenthesis और डॉलर तो ये production जो होगा, ये कहा हैगा, ये आएगा इसके नीचे और epsilon वाला production कहा आता है, ये आता है follow में तो S to epsilon आया यहाँ पर और S to epsilon आया यहाँ पर अब ये मेरी table जो है बन गए, ये table बनाना हमने last video में भी जीखे थी लेकिन हमने क्या नहीं सीखा था, हमने नहीं सीखा था, वो था कि हम किस तरीके से एक string को derive करेंगे, तो यहाँ मैंने example के लिए एक string ले लिए, open parenthesis, open parenthesis, close, close, dollar इसको मैं इस table से derive करूँगा, कैसे करूँगा, एक stack की मदद से, देखे सबसे पहले इस stack में क्या है, null character है, और null character के साथ पहले मैं start symbol रखाँगा, start symbol रख लिए वैं, अब पहले मैं यहाँ पर हूँगा, यह symbol, start symbol पर कहां जा रहा है, तो यह start symbol पे कहा जा रहा है इस पे जा रहा है तो ये मैंने चीज यहां पे बना लिए ठीक है और इसको stack में किस तरीके डन लगा रहा है इस तरफ से पहले ये आया फिर s आया फिर ये आया और इस s से आया तो ये s कट गया ठीक अब ये अभी मैं इसी पे हूँ इस पे मैंने s देखा था और मैंने production लेके है अब ये string इस से मैं चुई तो ये और ये symbol सेम हो गया तो ये symbol यहां से कट गया ठीक आगया मैं यहां पे अब ये symbol top of the stack क्या है s तो ये symbol s पे कहा जा रहा है ये symbol s पे जा रहा है तरफ से मैंने लिखना चालू कर दिया ये अब stop of the stack से match किया और ये दोनों match कर गया ये कटा ये कटा इदर आगा ये symbol s पे ये symbol s पे कहा जा रहा है null पे तो s कट गया ये symbol इस पे match हो गया तो ये दोनों कट गया ये symbol सिंबल इस पर मैस हो घया दॉनूं कट डॉलर डॉलर मैच हो गया है जहांपर डॉलर कमों यहांने सेप्शन गया था जैदम यह बीगाता तो यहां पर डॉलर मैच करगए वहां यहां पर मेरा स्ट्रिंग जो होगी वो एक्सेप्टेट हो जाएगी और जहां यह स्ट्रिंग एक्सेप्ट हुई है वहां मैंने यहां पर पास्ट्री भी मेरा इस प्रोडक्शन के लिए बन गया देखी कैसे यह आया मेरा open parenthesis फिर नीचे गया एक और open parenthesis नीचे आया नल आया फिर एक close parenthesis और यही तो मुझे डराइव कर नीचे तो इस तरीके से हमने देखा कि हम एक ll1 पारसर का इस्तमाल करकि किसी भी इस तरीक से हम डिराइव कर सकते हैं इक stack की मदद से यहां पर यह stack है इसका हमने इस्तमाल किया अगर आपको यह वीडियो अभी निसंज में आयी हूँ तो आप इस वीडियो को फिर से rewind करके देखिए तो कि यह जो concept यह समझना बहुत जरूरी है और यह एक बार में समझ में नहीं आता है जनरली तो इसे बार बार आप देखिए मैं recommend करूंगा और आपको यह जल्दी समझ में आ जाएगा और एक बार यह समझ में आ गया तो फिर आप कई सारे questions जो है previous year gate के कर सकते हैं